तो फाइनली आज के वीडियोस आप सभी स्टूडेंट के लिए बहुत ही वैल्यूएबल होने वाली है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले तीन अलग अलग डिफरेंट Internship प्रोग्राम के बारे में, जिसमें कि पहले यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट फ्यूचर रेडी की Internship होने वाली है। दूसरी अगर बात करें तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ढेर सारे Internship, गवर्नमेंट Internship आपको प्रोवाइड की जा रही है, जो कि यहाँ पर इन ऑफिस होने वाली है, जिसमें कि आपको अच्छी खासी स्टाइपेंड भी यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी और अदर बेनिफिट भी प्रोवाइड की जाएगी। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर और भी कई सारे Internship होने वाली जो कि यहाँ पर वर्चुअल होने वाली, जिसे आप लोग घर बैठे कंप्लीट कर सकते हैं। बहुत सारी अलग अलग Internship होने वाली है। अप्लाई डेट में भी बहुत टाइम है, दिसंबर तक आप सभी को यहाँ पर अप्लाई करना होगा, जो वर्चुअली होने वाली है। तो एक एक करके सबके बारे में बात करेंगे और फाइनली ये भी बात करने वाले हैं कि कैसे आपको अप्लाई करना है। मैं आपको यहाँ पर दिखा दूं कि मैंने यहाँ पर Internship के लिए अप्लाई किया, तो कुछ इस टाइप से यहाँ पर आपको अप्लाई करना होता है। बहुत सारे लोगों को अप्लाइंग प्रोसेस में प्रॉब्लम्स आती है, मैंने कई सारे वीडियोस भी इसके ऊपर बनाया था। तो आज के इस वीडियो में सबसे पहले मैं आपको अप्लाइंग प्रोसेस के बारे में ही बताता हूँ, फिर आपको मैं बताऊंगा Internship प्रोग्राम के बारे में। तो अप्लाई करने के लिए आप सभी को क्या करना है, सिंपली आपको यहाँ पर Internship के इस पोर्टल पे पहुंच जाना है, जिसकी लिंक मैंने आप सभी को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रखा है। यहाँ पर आपको लॉगिन और रजिस्टर का दो ऑप्शन मिलेगा। सो फाइनली अगर आपने पहले से रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो आपको लॉगिन कर लेनी है, लेकिन मैं मान के चलता हूं कि आप सबने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, क्योंकि रजिस्ट्रेशन प्रोसेस यहां पर बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो फाइनली आपको रजिस्टर के इस बटन पे जाकर के क्लिक करना है। तो फाइनली जैसे आप क्लिक करेंगे रजिस्टर के बटन पे, एज अ रिजल्ट एक न्यू पेज खुलकर आपके सामने आएगा, जो कुछ इस तरह का होने वाला है, जहां पर आपको सबसे पहले तो स्टूडेंट को यहाँ पर चूज करना होगा। उसके बाद आपको दो ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएगा, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। आप जिस भी कॉलेज से यहाँ पर पढ़ाई कर रहे हैं, जैसे कि डिप्लोमा कर रहे हैं, इंजीनियरिंग कर रहे हैं या फिर एमबीए कर रहे हैं, वो अगर AICTE के द्वारा एफिलिएटेड है तो आपको इस ऑप्शन को चूज़ करना है, अगर नहीं है तो यहाँ पर आपको इस ऑप्शन को यहाँ पर चूज़ करना होगा। तो इस ऑप्शन के साथ ही यहाँ पर हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर नीचे आपको सबसे पहले अपने कॉलेज का नाम डालना होगा, टाइप डालना होगा, गवर्नमेंट टाइप है या फिर प्राइवेट है, सेंट्रल है, डीम्ड यूनिवर्सिटी है। उसके बाद स्टेट आपको चूज़ करनी है, इंस्टीट्यूट की सिटी आपको चूज करनी होगी। उसके बाद I confirm the above details are correct जाकर के आपको टिक कर देना है। थोड़े नीचे जाने के बाद यहाँ पर और भी कई सारी इन्फॉर्मेशन आपसे मांगा जाएगा, जिसमें कि जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, जैसे कि कॉन्टैक्ट नंबर, स्टूडेंट की आईडी, इनरोलमेंट नंबर, आईडी आप अपने कॉलेज की आईडी भी यहाँ पर डाल सकते हैं। उसके बाद ईमेल आईडी आपको अपने डालनी होगी, आधार नंबर आपको यहाँ पर डालनी होगी। ध्यान रखिएगा आधार नंबर आपको वही यहाँ पर डालनी होगी जिसकी कॉन्टैक्ट नंबर उनसे लिंक होनी चाहिए, ठीक है। तो इस टाइप से आपको आधार और कॉन्टैक्ट डालना है। वेरिफिकेशन कोड अगर आएगा तो आपको वैलिडेट कर देना होगा। पासवर्ड को आपको क्रिएट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर सिक्योरिटी क्वेश्चन को चूज करना होगा, जेंडर को क्लिक करना होगा, कैटेगरी चूज करना होगा, कब आपने पास किया उसके बारे में बताना होगा। एकेडमिक परसेंटेज यहाँ पर आपको डालनी होगी, जिसमें कि आपको परसेंटेज की साइन इंक्लूड नहीं करनी है। उसके बाद I am not a robot पे आपको क्लिक करना, उसके बाद आपको रजिस्टर के बटन पे जाकर के क्लिक करना होगा।
तो फाइनली कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर सबसे पहले तो अच्छे तरीके से रजिस्ट्रेशन करना है, फिर फ्रेश रजिस्ट्रेशन करना होगा। उसके बाद अब आगे बात करते हैं Internship के बारे में, फिर मैं आपको किसी एक Internship में अप्लाई करके यहाँ पर लाइव भी दिखाने वाला हूँ। उसके बाद आपको अपने स्टेटस को कैसे चेक करना है वो भी बताऊंगा। तो तीनों का अप्लाइंग प्रोसेस बिल्कुल एक जैसा होने वाला है, बस आपको रजिस्ट्रेशन अच्छे से करनी होगी, उसके बाद आपको यहाँ पर अप्लाई सही तरीके से करनी होगी। तो एक एक करके बात करते हैं, तीनों के लिंक मैंने आप सभी को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रखा है। सबसे पहले आप रजिस्ट्रेशन जरूर कीजिएगा, वरना ये पेज आपका खुलकर सामने नहीं आएगा। तो रजिस्ट्रेशन करने के बाद जब आप लिंक पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं AICTE की सिक्स वीक की Internship होने वाली है, जो कि वर्चुअली यहाँ पर होने वाली है और एट वीक्स की होने वाली है। लास्ट डेट यहाँ पर आप देख सकते हैं बारह तारीख होने वाली है, सॉरी आठ तारीख होने वाली है, एट दिसंबर होने वाली है। और इसके नीचे यहाँ पर जाने के बाद बहुत सारे आपको यहाँ पर Internship प्रोवाइड की जा रही है, जिसमें कि वर्चुअल होने वाली है। आप सब देख सकते हैं यहाँ पर वर्चुअल होने वाली है। तो इस टाइप के Internship का यहाँ पर फायदा आप सभी को क्या मिलने वाला है तो बता दूं, यहाँ पर व्यू डिटेल्स पे जैसे आप क्लिक करेंगे एज अ रिजल्ट एक न्यू पेज खुलेगा, जिसके बाद उस Internship के बारे में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी। सबसे अच्छी बात, इस Internship के लिए कोई भी अप्लाई कर सकता है, कोई भी ऐसी क्राइटेरिया नहीं दी गई, किसी भी कॉलेज के आप स्टूडेंट है, आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आपको बेनिफिट क्या होने वाली, यहाँ पर आपको जनरेटिव एआई के बारे में पता लगेगा, जो आपकी वर्कशॉप होगी बेसिकली उसमें आपको सिखाया जाएगा। इसी के साथ यहाँ पर आपको साइबर सिक्योरिटी के बारे में बताया जाएगा और यहाँ पर आप सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर IBM स्किल बिल्ड और AICTE की तरफ से दिया जाएगा, जिससे कि आप लोग अपने अचीवमेंट को यहाँ पर दिखा सकें। ठीक है, अब उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं access to the skill build e learning platform over ten thousand curated courses. उसके बाद अगर आप इसे कंप्लीट कर लेंगे तो आपको अदर बेनिफिट यहाँ पर मिल सकती है, जैसे कि वैल्यूएबल कोर्सेज आपको यहाँ पर दी जाएगी। इसी तरह यहाँ पर अलग अलग Internship में अलग अलग आपको यहाँ पर चीज़ें दी जाएगी। टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट में कौन कौन से लोग एलिजिबल होने वाले हैं आप देख सकते हैं। वैलिड जीमेल अकाउंट होनी चाहिए स्किल बिल्ड कैम्प के लिए, अलग अलग सारे Internship के लिए अलग अलग आपको यहाँ पर क्राइटेरिया देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद बी बी टेक के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, बीसीए के सेकंड थर्ड ईयर के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, एमसीए के फर्स्ट और सेकंड ईयर के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, computer science, civil, mechanical, electrical के स्टूडेंट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। आपके पास लैपटॉप होना चाहिए या फिर कंप्यूटर होना चाहिए और इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए। तो ये तो मैंने एक Internship की बात कर ली, उसी तरह आप लोग कोई भी Internship को यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर इस Internship में आपको जो आपकी वर्चुअल होने वाली है वहाँ पर आपको सर्टिफिकेट नहीं दी जाएगी, सॉरी वहाँ पर आपको स्टाइपेंड नहीं दी जाएगी, लेकिन आपको सर्टिफिकेट यहाँ पर जरूर मिलने वाली है। नंबर ऑफ ओपनिंग्स भी बहुत ज़्यादा यहाँ पर होने वाली, लगभग यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं टेन थाउजेंड स्टूडेंट को सिलेक्ट किया जाना है। तो अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छी है और ओपनिंग्स भी बहुत अच्छी है, तो आप सभी को जरूर अप्लाई करना चाहिए। तो फाइनली बढ़ते हैं आगे, यहाँ पर अब ट्यूलिप के Internship प्रोग्राम के बारे में बताना स्टार्ट करता है, जो कि गवर्नमेंट के अंदर ही आती है। यहाँ पर जिसके अंदर आपको स्मार्ट सिटी के अंदर बहुत सारे काम करने होते हैं।
यहाँ पर आपको अलग अलग स्टेट में ये फुल टाइम होने वाली है, इन ऑफिस होने वाली है। यहाँ पर आपको स्टाइपेंड भी प्रोवाइड की जाएगी, जिसमें कि अलग अलग लोकेशन जैसे कि गुजरात होने वाली है, कर्नाटका होने वाली है। जैसे आप नीचे जाते जाएंगे आप देखेंगे अलग अलग लोकेशन महाराष्ट्र होने वाली है, उड़ीसा होने वाली है, मेघालय होने वाला है, कर्नाटका होने वाली है, पंजाब होने वाली है, बिहार पटना होने वाला है, जिसमें कि आपको पंद्रह हज़ार रुपये यहाँ पर स्टाइपेंड दिया जाएगा। तीन मंथ की Internship होने वाली है और अदर बेनिफिट जैसे कि सर्टिफिकेट तो आपको हर जगह यहाँ पर मिलने वाला है। तो बहुत ही बेनिफिट आप सभी को यहाँ पर मिल सकती है अगर आप लोग इस टाइप की Internship को करना चाहते हैं जिसमें कि आपको एक्सपीरियंस भी यहाँ पर मिलने वाली है, तो आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी अप्लाई कर सकता है, एक साथ दो तीन चार Internship के लिए भी आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं लास्ट Internship प्रोग्राम के बारे में, जो कि यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट की future ready talent internship programme होने वाली है। व्यू डिटेल्स भी क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जा रही है। स्टाइपेंड को यहाँ पर डिस्क्लोज नहीं किया गया अभी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आपको स्टाइपेंड नहीं मिलेगी, स्टाइपेंड भी यहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा। उसके बाद ड्यूरेशन की अगर बात करें तो टेन वीक की होने वाली है, जो कि आपको पैन इंडिया में होने वाली है। कहीं से भी, कहीं पर भी जाकर के आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी लोकेशन में आप लोग काम कर पाएंगे। आपको यहाँ पर 24 दिसंबर 2024 के पहले अप्लाई करना होगा। तो ये रोलिंग बेसिस पे होता है, सालों भर यहाँ पर ओपन रहती है, रोलिंग बेसिस पे आपको सेलेक्ट किया जाता है। पर्क में क्या क्या चीज़ें मिलेंगी, S S GitHub student developer pack, GitHub की जो स्टूडेंट डेवलपर पैक होती है वो आपको यहाँ पर दी जाएगी। इसी के साथ क्रेडिट, जिसकी क्रेडिट यहाँ पर हंड्रेड डॉलर होने वाली है। इंडस्ट्री की सेशन होगी, माइक्रोसॉफ्ट की यहाँ पर सर्टिफिकेशन में डिस्काउंट मिलेगी, Internship कंप्लीशन Certificate आपको यहाँ पर दी जाएगी, कैरियर फेयर्स आपको यहाँ पर दी जाएगी। टेन वीक्स की होने वाली है, कोई भी लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट क्या होने वाली है, as per future ready terms and condition. Number of openings की बात करें तो 5000 ओपनिंग्स होने वाली है। तो आप लोग एक साथ दो तीन चार Internship में भी अप्लाई कर दीजिएगा ताकि कहीं एक भी आपकी सिलेक्शन हो पाए। तो अब बात करते हैं आपको अप्लाई कैसे करना होगा। तो सबसे पहले तो हमने रजिस्ट्रेशन कर लिया, अब बात करते हैं अप्लाइंग प्रोसेस के बारे में। तो फाइनली जिस भी Internship के लिए आपको अप्लाई करना है, आपको सिंपली उस Internship पे जाना और यहाँ पर I am not a robot पे जाकर के क्लिक करना होगा। जिसके बाद आपको अप्लाई नाउ का बटन दिख जाएगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहीं से आपको वीडियोस को थोड़ा सा ध्यान से देखना क्योंकि यहाँ पर आपको दोबारा से लॉगिन करनी होगी। तो यहाँ पर दोबारा से हम लोग लॉगिन करते हैं। सो फाइनली आप लोग देख सकते हैं E Y G D S A I C T six week internship के लिए मैंने आज ही यहाँ पर अप्लाई किया है और मेरा यहाँ पर अप्लाई भी हो चुका है। यहाँ पर स्टाइपेंड आपको नहीं दी जाएगी। आप मेरा जो भी फ़ोन नंबर है यहाँ पर जो भी आ, सारी चीज़ें यहाँ पर दे दी गई है। उसके बाद यहाँ पर सक्सेसफुली अप्लाइड फॉर Internship का मुझे नोटिफिकेशन भी आ चुका है और यही चीज़ आपको आपके डैशबोर्ड में भी यहाँ पर दिखाई जाएगी। तो कुछ इस तरीके से आप लोग यहाँ पर अप्लाई कीजिएगा। प्रोसेस बिल्कुल सिंपल है। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। दूसरा बात, जिस भी Internship के लिए आप लोग अप्लाई करना चाह रहे हैं उस Internship में आपको दोबारा से जानी होगी, दोबारा से अप्लाई के बटन पर क्लिक करना होगा, दोबारा से आपको एक बार लॉगिन करनी होगी, उसके बाद आपका वो ऑटोमेटिक अप्लाई हो जाएगा। सिंपल सी बेसिक सी यहाँ पर यही प्रोसेस होने वाली है। तो कुछ इस तरीके से आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। कितने Internship में आपकी सिलेक्शन हुई वो सारी बातें आपको यहाँ पर इनके डैशबोर्ड में जाकर के पता लग जाएगी।
स्टेटस क्या होने वाला है। अभी का स्टेटस मेरा अप्लाइड है, मतलब मैंने अप्लाई कर चुका है। अब मेरे फॉर्म के बेसिस पे या रोलिंग बेसिस पे यहाँ पर मुझे नोटिफिकेशन आ जाएगा, मुझे मेल भी प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अगर मैं सेलेक्ट होता हूँ, शॉर्टलिस्टेड होता हूँ, तो सारी इन्फॉर्मेशन मुझे इस डैशबोर्ड में यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। तो फाइनली उम्मीद करूंगा आज की वीडियो से आप सभी को इन्फॉर्मेटिव लगी हो। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।